अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, STAR GOATS FARM में आपका स्वागत है। आज फिर दाने का टाइम और आपके लिए फिर एक छोटी सी वीडियो हमारे चैनल के ज़रिए, हमारे फार्म के ज़रिए मैं लेके आया हूँ। इंशाल्लाह वीडियो पूरा देखें, एंड तक का देखें, अच्छा लगेगा आपको और बकरे देखने में और मज़ा आएगा, क्योंकि बकरे दिखाएं, जब हम लोग बकरे च-, अपने चैनल पे दिखाते हैं और लोग देखते हैं, उसे पसंद करते हैं, तो बहुत खुशी होती है। एक खुशी ये भी है जब हमारे बकरे खाते हैं, ये जो लोग पालते हैं, ये उनके लिए ये पल बहुत इम्पोर्टेंट होता है। और मेरे लिए भी ये पल जब बकरे खाते हैं, मेरे लिए सबसे मेरा फेवरेट, पूरे दिन में मेरा फेवरेट, अ, जो टाइम है, मैं इसी पल को देता हूँ जब बकरों का दाना होता है। बहुत खुशी होती है अपने बकरों को खाता हुआ देख, क्योंकि बकरे काफ़ी परेशान करते हैं अक्सर खाने में। कभी कई लोगों के ऐसे ऐसे कॉल्स भी आते हैं मुझे कि गर्मी का सीज़न आ गया है, हमारे बकरे खा रहे नहीं हैं, ये और भी कई तरीके हैं, बहुत परेशान कर रहे हैं आसिफ भाई, हम लोग क्या करें। तो जब लोगों के कॉल्स को मैं सुनता हूँ, उनसे बात होती है, तो मुझे महसूस होता है कि लोग कितने ज़्यादा परेशान हैं। और मेरे मालिक का इतना करोड़ों एहसान है कि हम लोग हमारे इधर हमारे बकरे माशाल्लाह जो हमारी फीड है, आप देखेंगे हमारा बंदा डब्बे भर भर के, दो डब्बे, एक बड़े, बड़े, बड़े बकरे को हम लोग मोस्टली एक दो डब्बे डालते हैं, बड़े स्टील का डब्बा आता ही है, और माशाल्लाह उन लोग पूरा खाते हैं। तो ये एक अलग खुशी है, ये अंदर से निकलने वाली खुशी है। ये महसूस करना, जो बकरे पालता है वो ये चीज़ वही महसूस कर सकता है। जिनके पास बकरे नहीं हैं उनके लिए ये खुशी शायद उनके लिए नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा पल होता है। हर बकरा खाता है। कुछ तरीके होते हैं, कुछ सिस्टम होता है। काफ़ी लोग वो तरीके के ऊपर चल नहीं पाते हैं और परेशानियां लेते हैं और सिस्टम से चलना। कई लोग मैंने देखा हूँ दिन में कई टाइम पे बकरों को दाना डालते हैं। सुबह उठते ही साथ डालते हैं, फिर दोपहर में देते हैं, फिर शाम में देते हैं। उनको ऐसा लगता है कि जितना ज़्यादा बकरे को खिलाएंगे बकरा उतनी स्पीड बढ़ेगा, क्योंकि सारा जो सिस्टम है लोगों का दिमाग, उनके लिए उनके बकरे का हर महीने का वेट गेन वो बहुत ज़्यादा उनके लिए टारगेट वही होता है कि हमारा बकरा हर महीने मैक्सिमम वेट गेन करे।
लेकिन उसके लिए भी कुछ तरीके हैं, उस तरीके से फॉलो करें, उस तरीके के हिसाब से चलें। क्योंकि जो हमारा सिस्टम है, जो पचाने का या पाचन का या हाजमे का, डाइजेशन का सिस्टम, मैं तीनों भाषा में बोल रहा हूँ आपको, तो वो बिल्कुल अलग है बकरों के। बकरों से बिल्कुल अलग है। हम खाते हैं, फिर हज़म होता है और उसे फिर पचा के हम बाहर निकाल देते हैं, जो एब्जॉर्ब होना है वो एब्जॉर्ब हो जाता है। मैं ये आसान भाषा में आपको समझा रहा हूँ, मैं साइंटिफिक या साइंस वो सब चीज़ों को अलग रख के बात कर रहा हूँ। तो वो आसानी से हज़म हो जाता है हमारे अंदर और हम उसे वेस्ट निकाल देते हैं, जो बॉडी को लगना है वो लग जाता है। लेकिन बकरों का जो सिस्टम है, चौपाए जिन्हें हम कहते हैं, जैसे बकरे हैं, भैंस है, गाय है, इनमें ये सिस्टम बिल्कुल अलग है। बकरे जब जो टाइम पे जो चीज़ खाते हैं उसे वो फ़ौरन हज़म नहीं करते, वो एक जगह जाके, मैं ये एकदम आसान तरीके से आपसे बत, आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ये एक जगह जाके जमा होता है। फिर कुछ टाइम बाद जब बकरे आराम से बैठ जाते हैं, सुकून से बैठ जाते हैं फ्री टाइम में, तो वो वापस उसे वापस ऊपर मुंह में लाते हैं और उसे जुगाली करते हैं, पागुड़ करते हैं। ये एक सिस्टम होता है। फिर उसे वो चबा चबा के चबा चबा के फिर वो जहाँ हज़म होने वाली जगह है वो आंत उसके अंदर ये चला जाता है। इस तरीके से समझाने का मतलब ये है कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। बकरे डायरेक्ट हज़म नहीं करते हैं, बकरों का हाजमा अलग होता है, इसीलिए बकरे भूखे नहीं रहते। अगर हमें उन्हें तीन चार घंटा, पाँच घंटा, आठ घंटा अगर कुछ नहीं खिलाएं तो वो भूखे नहीं रहते, क्योंकि उनके पेट में ऑलरेडी दाना रहता है और वो टाइम टू टाइम वो दाने को बाहर निकालते हैं, उसे जुगाली करते हैं या पागुड़ करते हैं और फिर अपने मेन जो उनकी आंत है, पेट है, उसमें जाता है, फिर उसमें डाइजेस्ट होता है। जो वेस्ट होता है वो वेस्ट में निकल जाता है लेंडियों के ज़रिए, और जो बॉडी में लगना है वो बॉडी। तो इसीलिए ये सिस्टम है, बकरों को मैक्सिमम टाइम दाना नहीं देना है। हमारा फार्म का सिस्टम बिल्कुल अलग है। मैं किसी और के फार्म के बारे में या किसी और सिस्टम के बारे में मैं गलत या सही नहीं साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मैं मेरे फार्म का सिस्टम आपको बताऊंगा। हमारे फार्म पे सबसे आसान तरीका होता है, सुबह जब होती है तो हम लोग सफाई से पहले बकरों को हरी पत्ती डाल देते हैं। उस टाइम पे मैक्सिमम जो बकरा जितना कैपेसिटी है उतना खा सकता है उतना डालते हैं। जो लून बोलते हैं, हरी पत्ती होती है, वो आसान है। उसके बाद पानी के लिए हम लोग छोड़ते हैं। जब वो पूरी तरह से खा लेता है उसके बाद उसे पानी के लिए छोड़ दिया जाता है। पानी पीने के बाद उसे कुछ भी नहीं देते हम लोग। फिर शाम के टाइम पे हम लोग पाँच या छः बजे उन्हें हमारा जो ये फीड है, लेकिन फीड भी हम मैक्सिमम देते हैं, जो बकरे की कैपेसिटी है, जितना खाना है उसे उतना ही देना है। जब ये पूरी तरह से ये खा लेता है, ख़त्म हो जाता है, उसके बाद एक से डेढ़ घंटे के बाद या दो घंटे के बाद, मैक्सिमम हम लोग डेढ़ घंटा रखते हैं, फिर डेढ़ घंटे के बाद हम लोग उसे हरी पत्ती फिर जो सुबह दी रहती है वही चीज़ वापस शाम में एक बार और देते हैं।
फिर वो जब पूरी तरह से वो खा लेते हैं तो उसके एक घंटे, आधे घंटे बाद जैसे हमें मौका लगता है हम उन्हें फिर से पानी की तरफ छोड़ते हैं और पानी पिलाते हैं। तो ये हमारा डेली का रूटीन है और एकदम सिंपल तरीका है। वेट गेन भी है, आप रिज़ल्ट भी आके देख सकते हैं हमारे फार्म पे। बहुत ज़्यादा बकरों के पीछे परेशान रहना या सिर्फ खिलाते रहना कोई तरीका नहीं, यानी दिन में सिर्फ एक बार एक ही टाइम हम लोग अनाज देते हैं, लेकिन वो एक टाइम हम लोग मैक्सिमम अनाज देते हैं और भरपूर देते हैं। आप देख सकते हैं ये बड़ा डब्बा आता है, ये बड़ा डब्बा भर के बड़े बकरों को दो या ढाई जाता है, ढाई डब्बा जाता है और छोटे बकरों को डेढ़ डब्बा या दो डब्बा जाता है। अगर आप हमारे तरीके से खिलाएं, हम जो तरीके से खिलाते हैं, इंशाल्लाह वेट गेन होगा और ख़ुशी भी होगी आपको खिलाने के लिए। बकरे आपके खाएंगे। मैक्सिमम टाइम अगर उसके सामने अनाज पड़ा रहेगा तो बकरे खाने में परेशानी देंगे, हैरान करेंगे और नहीं खाएंगे। ये <clears throat> सॉरी, ये हमने हमेशा से पहले से देखा हुआ है, इसीलिए तरीका होता है, वो तरीके को फॉलो किया जाता है और फार्म चलता है। ना कि नए लोगों, कई नए लोग आ गए, नई थेरी लेके आए हैं। मैं किसी की थेरी को गलत या सही साबित करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो हमारा तरीका है हमारे हिसाब से बेस्ट है। वेट गेन है, बहुत अच्छा वेट गेन है। जो हमारे फार्म पर रेगुलर आ रहे हैं लोग, उन्होंने खुद देखा है कि माशाल्लाह हमारे इधर वेट गेन बहुत अच्छा है। सिंपल तरीका है, उसे फॉलो करते हैं और जानवर के ऊपर रिजल्ट मिलता है। तो काफ़ी लोग मुझे मेरे फार्म के डेली की रूटीन के बारे में पूछते हैं, तो हमारा डेली का रूटीन एकदम सिंपल है, आसान है, आसान तरीके से किया हुआ है, ना कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है। तो हम लोग इसी तरीके से दिन पूरा निकालते हैं बकरों का। और इंशाल्लाह आप कभी आके खुद देखें, हमारे दाने के टाइम पे आप आए हैं। मैं तो लोगों को बोलता हूँ जब हमारा दाने का टाइम होता है आप आएँ और विज़िट करें और आप देखें हम लोग कैसी फीड करते हैं, किस तरीके से करते हैं, तो आपको खुद समझ में आएगा कि क्या तरीके से जानवर को, हमारे बकरों को हम खिलाते हैं और आप कैसा खिला सकते हैं। तो बहरहाल छोटी सी वीडियो मैं फीड के बारे में लेके आया था कि क्या रूटीन होती है डेली की और किस तरीके से खिलाया जाता है जानवरों को, बकरों को, और कैसा उनका पाचन का सिस्टम होता है, जो हाजमे का सिस्टम होता है। तो सिंपल चीज़ है, इसे हम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर चुके हैं। आसान करें, इजी करें, तो इंशाल्लाह रिज़ल्ट भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में डालें, बताएं मुझे। मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूंगा आपके हर कमेंट्स का जवाब देने की, और मैं देता हूं। तो वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।